प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। मैं आप सभी का भी धन्यवाद देता हूँ कि आप सबने कल मेरे साथ मिलके मणिपुर के लिए प्रार्थना की। मैं आपका हृदय से धन्यवादी हूँ। और हम जानते हैं कि जब एक सामूहिक प्रार्थना की जाती है, परमेश्वर उसका जवाब बहुत जल्दी देता है। पतरस जब जेल खाने में था तो कलीसिया उसके लिए लौ लगाकर प्रार्थना कर रही थी। दोस्तों, हमारा भरोसा सिर्फ परमेश्वर पर होना चाहिए। हम मनुष्यों पर भरोसा करेंगे, सबसे पहली बात तो हम श्रापित हो जाएंगे। दूसरी बात ये कि मनुष्य हमारी मदद नहीं कर सकता, वो एक लिमिटेड काम करेगा, लेकिन परमेश्वर अनलिमिटेड काम हमारे जीवन में करता है। जब पतरस जेल खाने में था, कलीसिया लौ लगा के प्रार्थना कर रही थी। ना वो किसी नेता के पास गई, ना किसी राजा के पास गई, ना किसी ऊंचे ओहदे वाले के पास गई। वो सिर्फ परमेश्वर के पास आई और घुटनों पर आकर पतरस के लिए प्रार्थना की और पतरस को परमेश्वर ने एक स्वर्गदूत को भेजकर वहाँ से जेल खाने में से छुड़ा लिया। दोस्तों, इसी तरह से हम भी अपने लोग जो आज संकट में हैं, क्लेश में हैं, परेशानी में हैं, वेदनाओं में हैं, दुख में हैं, मारे जा रहे हैं, घायल किए जा रहे हैं, उनको बेघर किया जा रहा है, वो परेशानी की हालत में है, तो इस समय उन लोगों को हमारी प्रार्थनाओं की सख्त ज़रूरत है। मैं हृदय से धन्यवादी हूँ आप सबका कि आप सबने कल मेरे साथ मिलकर प्रार्थना की। आज फिर एक बार हम उन्हीं लोगों के लिए प्रार्थना करेंगे, लेकिन एक वचन मैं आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले कि आज परमेश्वर का वायदा है। जब मैं बाइबल, बाइबल पढ़ रहा था सुबह, तब परमेश्वर ने वो वायदे मुझे याद दिलाए जो उन लोगों के लिए हैं जो संकट में हैं, चाहे वो इंडिया में हो, चाहे वो इंडिया के बाहर हो, कहीं पर भी हो, जो प्रभु के लोग हैं, जो संकट में हैं, परेशानी में हैं, उनके लिए परमेश्वर का एक बहुत बड़ा वायदा है। तो उस वायदे को हम देखेंगे कि परमेश्वर आज हमसे क्या बातचीत करना चाहता है। छोटा सा वचन है, उसके बाद हम फिर से आज मणिपुर के लिए प्रार्थना करेंगे, क्योंकि अभी वहाँ पर संकट रुका नहीं है, सब कुछ वैसा का वैसा ही चल रहा है, लोग परेशान हैं और भी उनके ऊपर ज़्यादा परेशानियाँ आ रही हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि हम जो उनसे दूर हैं, उनसे बाहर हैं, हम उनके लिए प्रार्थना करें, क्योंकि प्रार्थना एक ऐसा हथियार है जो पत्थरों को भी तोड़ डालता है। दोस्तों, बने रहिए मेरे साथ और इस वचन को सुनकर फिर हम प्रार्थना करेंगे। True Pearls में आज का सवाल है कि फिलेमोन की पत्री किसने लिखी है। अगर जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। आइए आज के इस वचन को शुरू करूंगा। वचन है कि परमेश्वर ने क्या वायदा हमसे किया है।
तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे भजन संहिता 50 अध्याय 15 आयत। इससे पहले कि मैं ये वचन पढ़ूं, मैं गुजारिश करता हूं कि इस वचन को शेयर कीजिए ताकि ये मणिपुर के लोगों तक पहुंचे और वो परमेश्वर की इस आवाज़ को सुने कि परमेश्वर आज उनसे क्या बातचीत करना चाहता है। तो लिखा है 50 अध्याय के 15 पद में भजन संहिता, संकट के दिन मुझे पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। संकट के दिन मुझे पुकार। किसी, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि जब पतरस जेल खाने में था तो कलीसिया परमेश्वर से प्रार्थना कर रही थी। कलीसिया इधर उधर कोई सोर्स नहीं ढूंढ रही थी, किसी बड़े पद वाले को नहीं ढूंढ रही थी, बल्कि उसने परमेश्वर को पुकारना ही बेहतर समझा और उसका प्रतिफल उनको मिला, उसका जवाब उनको मिला। और क्या हुआ, परमेश्वर ने अपने दूत को भेजकर पतरस को उस जेल खाने में से निकाल दिया जहाँ पर वो बेड़ियों से जकड़ा हुआ था। लोहे के बड़े-बड़े दरवाजे थे, वो भी खुल गए। तो दोस्तों, इस वचन को पहुंचाइए मणिपुर तक, उन लोगों तक जो बहुत ही दुख में हैं, परेशानी में हैं। इस वचन से उनको सांत्वना मिलेगी, क्योंकि ये वायदा किसी मनुष्य ने नहीं किया, किसी नेता ने नहीं किया, किसी बड़े ओहदे वाले ने नहीं किया, किसी पास्टर ने नहीं किया, किसी बिशप ने, पोप ने नहीं किया है। ये वायदा परमेश्वर ने किया है। वो कहता है कि और संकट के दिन मुझे पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। हम ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि ईश्वर मनुष्य नहीं जो झूठ बोले, और न वो आदमी है कि अपनी इच्छा को बदले। कहाँ लिखा है? गिनती 23 अध्याय के 19 पद में लिखा है कि ईश्वर मनुष्य नहीं कि जो वो झूठ बोले, और न वो आदमी है कि अपनी इच्छा को बदले। दोस्तों, ये वायदा परमेश्वर का याद रखिएगा और इसी वायदे को स्मरण करते हुए, अपने दिमाग में रखते हुए, आंखों को बंद करके परमेश्वर से प्रार्थना करते रहे, प्रभु तूने ही कहा है कि संकट में मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा, तो फिर अब हमें छुड़ा, अब तू चुप ना रहे, अब तू उठ और हमारा न्याय चुका। Praise the Lord. दूसरा पद है भजन संहिता में ही है, 138 अध्याय और उसके 7 पद में देखें क्या लिखा है। यह लिखा है, चाहे मैं संकट के बीच में रहूं। अब ये वचन किसके लिए है? जो लोग संकट में हैं, परेशानी में हैं, विरोध सह रहे हैं, उनको टॉर्चर किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, उनकी एक छोटी सी प्रार्थना है। क्या प्रार्थना है? लिखा है, चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा। ये विश्वास आप लोगों का होना चाहिए। मणिपुर के जो मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई बहन हैं, वो बच्चे हैं छोटे छोटे जो असहाय हैं, जिन्होंने अपने परिवार को खो दिया है, वो स्त्रियां हैं जिन्होंने अपने पतियों को खो दिया है, वो भाई लोग हैं जिन्होंने अपने परिवार को खो दिया है। उनसे मैं विनती करता हूं कि इस वचन को आप कोट कीजिए, इस वचन को पढ़िए और परमेश्वर से बातचीत कीजिए। कहिए कि चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा, तू मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा और अपने दाहिने हाथ से मेरा उद्धार करेगा।
बहुत सामर्थी वचन है ये, बहुत सामर्थी प्रार्थना है ये उन लोगों के लिए जो विरोध सह रहे हैं, जो संकट में हैं, परेशानी में हैं और शत्रुओं से घिरे हुए हैं। ये प्रार्थना उनको सांत्वना देगी और इस प्रार्थना को सुन के परमेश्वर उनकी मदद करने के लिए ज़रूर आएंगे। तो यहाँ पर लिखा है, चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा। कौन जिलाने वाला? तो परमेश्वर ही है। मनुष्य के हाथ में इतनी सामर्थ्य नहीं है। मनुष्य तो समाप्त करता है, मर्डर करता है, मारता है, लेकिन परमेश्वर ही है जो जिलाता है। चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा। तू मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा और अपने दाहिने हाथ से मेरा उद्धार करेगा। Praise the Lord. कितना सामर्थ्य वचन है ये। छोटी सी प्रार्थना कीजिए, परमेश्वर आपकी मदद के लिए अपने स्वर्गदूतों को भेजेंगे और शत्रुओं के मुंह को मोड़कर, उनके कदमों को मोड़कर उन्हें आपके पास से दूर कर देंगे। एक छोटी सी प्रार्थना करके देखिए, परमेश्वर ज़रूर इस प्रार्थना का जवाब आपको देंगे। फिर जब हम भजन संहिता 91 देखते हैं तो वहाँ पर देखिए 15 पद में क्या लिखा है। परमेश्वर का एक और वायदा है। भजन संहिता 91, इक्यानवे अध्याय और उसका 15 पद, जब वह मुझको पुकारे। अब देखिए, पहले परमेश्वर ने कहा कि संकट के दिन मुझे पुकार, और फिर दूसरा पद हम, दूसरी आयत हमने पढ़ी भजन संहिता 138 के 7 पद में कि मैं तुझे पुकारता हूँ प्रभु, तू मुझे मेरे शत्रुओं से बचा। फिर परमेश्वर का वायदा, फिर एक और वायदा आता है भजन संहिता 91 अध्याय 15 पद में लिखा है, जब वह मुझको पुकारे तब मैं उसकी सुनूंगा, संकट में मैं उसके संग रहूंगा, मैं उसको बचाकर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा। ये परमेश्वर के बड़े बड़े वायदे हैं। दोस्तों, हम परमेश्वर को ना बताएं कि परमेश्वर हमारे पास इतना बड़ा संकट है, हम बहुत बड़ी परेशानी में हैं। हम अपने संकट को, परेशानियों को, शत्रुओं को बताएं कि तुमसे बड़ा हमारा परमेश्वर है। जैसे कि शद्रक मेशक अबेदनगो जब घिर गए थे, एक राजा के सामने थे और बहुत सारी भीड़ थी, उन्होंने इनकार कर दिया कि हम तेरी खड़ी कराई हुई मूरत को दंडवत नहीं करेंगे। उन्हें 7 गुना धधकाए हुए भट्टे में डाल दिया गया और वहाँ से परमेश्वर ने उनको जीवित निकाला। ऐसा परमेश्वर है हमारा। वही परमेश्वर आपसे वायदा करता है कि जब वह मुझको पुकारे तब मैं उसकी सुनूंगा, संकट में मैं उसके संग रहूंगा, मैं उसको बचाकर उसकी महिमा बढ़ाऊंगा। और लिखा है कि मैं उसको दीर्घायु से तृप्त करूंगा और अपने किए हुए उद्धार का दर्शन दिखाऊंगा। दीर्घायु। तो दोस्तों, छोटी सी प्रार्थना आपको करनी है। भजन संहिता 138 के 7 पद में जो लिखा है उसको आपको कोड करके हाथों को उठाकर वो प्रार्थना आपको करनी है। फिर जब हम देखते हैं भजन संहिता 107 अध्याय और उसके 6 पद में, तो देखिए वहाँ पर क्या लिखा है।
तब उन्होंने संकट में यहोवा की दुहाई दी और उसने उनको सकेती से छुड़ाया। दुहाई तो परमेश्वर की देनी है, किसी मनुष्य की नहीं, किसी नेता की नहीं, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, कोई से भी मंत्री हों, कोई से भी नेता हों, हमें उन्हें नहीं पुकारना। पुकारना है तो सिर्फ परमेश्वर को, क्योंकि संकट में वही हमारा दृढ़ गढ़ ठहरता है, वही हमें बचाता है। तो दोस्तों, इस वचन को शेयर कीजिए ताकि ये उन लोगों तक पहुंच जाए जो संकट में हैं, ताकि वो इस प्रार्थना को करें। भजन संहिता 138 अध्याय उसके 7 पद को, वहाँ पर क्या लिखा है एक बार फिर से मैं उसको पढ़ के उसके बाद हम प्रार्थना करेंगे। यह लिखा है, चाहे मैं संकट के बीच में रहूं तो भी तू मुझे जिलाएगा। ये विश्वास हमारा होना चाहिए। तू मेरे क्रोधित शत्रुओं के विरुद्ध हाथ बढ़ाएगा और अपने दाहिने हाथ से मेरा उद्धार करेगा। ये विश्वास, ये प्रार्थना आप लोगों को उस संकट में से निकालेगी। शत्रुओं का मुंह काला होगा और वो आपसे दूर हो जाएंगे। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। ये प्रार्थना कीजिए, परमेश्वर आपकी मदद के लिए ज़रूर आएंगे। परमेश्वर झूठ नहीं बोलता। आइए एक प्रार्थना करेंगे। मैं गुजारिश करता हूँ जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो सब मेरे साथ इस प्रार्थना में शामिल हो जाएं। परम पवित्र परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी बड़ाई करता हूँ प्रभु, क्योंकि तू इस योग्य है। धन्यवाद देता हूँ। कल जब मैंने प्रार्थना की तो बहुत से लोग मेरे साथ जुड़ गए मेरे प्रभु। मैं एक बार फिर से प्रभु जी उन सभी को अपने साथ लेकर तेरे सम्मुख आता हूँ प्रभु, और तेरे उन असहाय लोगों के लिए जो संकट में है, परेशानी में है, दुख में है, तकलीफों में है। बहुत से लोग मर गए हैं, हज़ारों लोग मरे हैं प्रभु, बहुत से हज़ारों बेघर हो गए हैं प्रभु जी, दर दर भटक रहे हैं प्रभु, भूखे हैं, प्यासे हैं, नंगे हैं मेरे प्रभु जी, उनको कोई भी सहायक नहीं मिल रहा है मेरे परमेश्वर। तो प्रभु इस समय हम सब मिल के प्रभु जो तेरे विश्वासी लोग हैं प्रभु, उन तेरे बच्चों के लिए जो तेरे विश्वासी हैं प्रभु, जो तेरे कहलाते हैं प्रभु, उनके लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, तो उनकी सुधि ले मेरे परमेश्वर, सुधि ले मेरे प्रभु जी, और अपना हाथ बढ़ाकर प्रभु जी उन बच्चों को छुड़ा ले मेरे परमेश्वर। शत्रुओं को प्रभु जी उनसे दूर कर मेरे परमेश्वर, ताकि तेरे बच्चे एक बार फिर से एक नया जीवन जी सकें और तेरी महिमा कर सकें, ताकि पृथ्वी के लोग जान सकें कि हाँ, हमारा एक परमेश्वर है जो जीवित है और वो मनुष्य नहीं जो झूठ बोले, न वो आदमी है कि अपनी इच्छा को बदले। वो हमारी मदद करता है संकट में से, सकेती में से, परेशानी में से, मृत्यु के रस्सियों में से खींच कर वो हमको निकाल लेता है। प्रभु हम तेरी दुहाई देते हैं मेरे प्रभु, हम रोते हैं, बिलखते हैं प्रभु जी तेरे बच्चों के लिए जो इस समय असहाय हैं प्रभु जी, उनका कोई भी सहायक इस समय नहीं है मेरे परमेश्वर। तो प्रभु मैं विनती करता हूँ प्रभु जी अपने बच्चों की सहायता कर प्रभु, तू ज़मीन पर उतर कर आ प्रभु, अपने स्वर्गीय सिंहासन को झुका और ज़मीन पर उतर कर आ और अपने बच्चों की सहायता कर और उन्हें संकट से निकाल, ताकि प्रभु वो तेरी महिमा कर सके और पूरा विश्व जान जाए कि हाँ एक परमेश्वर है, वो सामर्थ्य परमेश्वर जो संकट में से अपने बच्चों को बहुत ही सरल तरह से, सरल रीति से, बहुत ही आसानी से निकाल लेता है। अपने बच्चों पर रहम कर, उनके सारे गलती गुनाह क्षमा कर प्रभु, और अपने बच्चों को एक नया जीवन दे, और ताकि प्रभु वो तेरे बच्चे तेरी महिमा कर सकें और लोगों को बताएं कि प्रभु यीशु ने हमारे जीवन में अद्भुत काम किया है। जितने भी लोग मेरे साथ इस समय प्रार्थना में, मैं उन सब पर तेरी आशीष बोलता हूँ। सबको आशीषित करना प्रभु, सबकी रोग बीमारी चिंता परेशानी दूर कर दे प्रभु। और प्रभु जी अपने बच्चों को अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल कर, ताकि जिनके लिए भी प्रार्थना करें उनके जीवन में बड़े बड़े काम होने लगे। मैं एक बार फिर से मणिपुर को तेरे सम्मुख लेकर आता हूँ। प्रभु जी रास्ते खोल प्रभु जी, सारे बंधन खुल जाएं, रुकावटें दूर हो जाएं प्रभु, तेरे बच्चे प्रभु जी आज़ाद हो जाएं मेरे परमेश्वर, और तेरी महिमा कर सकें। शत्रुओं के मुंह को बंद कर मेरे परमेश्वर, उनकी छुपी चालों को नष्ट कर मेरे परमेश्वर। तेरे बच्चे सुरक्षित रहें, तेरी महिमा करें और तेरे नाम को ऊंचा उठाएं। वो घटे और तू उनमें बढ़ता चला जाए। धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूं, आमीन, आमीन, फिर आमीन। Thank you Jesus. दोस्तों, इस प्रार्थना को आप ज़रूर शेयर कीजिए। मैं धन्यवाद देता हूं कि आप आज भी मेरे साथ इस प्रार्थना में शामिल हुए। एक बड़ा बोझ है मणिपुर के लिए, क्योंकि मनुष्य से कुछ भी हो नहीं पा रहा है। करेगा तो सिर्फ परमेश्वर करेगा। अगर आपका ये विश्वास है कि मणिपुर के लिए सिर्फ परमेश्वर करेगा, तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिए कि हाँ, अपने बच्चों की मदद परमेश्वर जल्दी करेगा। आमीन। Praise the Lord. परमेश्वर इन सारी बातों के लिए हम सबको आशीषित करे। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस वचन को शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे लोग इसको देखें और ये वचन मणिपुर तक पहुंचे और उन बड़े नेताओं तक भी पहुंच जाए जो चुप होकर बैठे हैं। Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि फिलेमोन की पत्री किसने लिखी। अगर जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। मेरे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, नया वीडियो नई जानकारी आपके पास बिना व्यवधान के पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन घुटनों पर आकर मणिपुर के लिए रेगुलर निरंतर प्रार्थना करते रहिए, क्योंकि रेगुलरिटी में ही रिजल्ट मिलता है। Praise the Lord.